हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का मोस्ट वेलकम है हमारे इस चैनल पर। प्रिय दर्शकों, मैं हूं आपका दोस्त Astrologer Sunil Shastri और आप देख रहे हैं ज्योतिष से जुड़ी कुछ स्पेशल और एडिशनल बातें। प्रिय दर्शकों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे अष्टम मंगल की। जी हाँ, mars in eighth house. तो मार्स जो है 8th house में बैठ करके किस तरह के शुभ और अशुभ या मिश्रित या सामान्य फल, जो भी जिस भी प्रकार के फल देगा देता है, उसके बारे में जानकारी मैं आपको दूंगा इस वीडियो में। तो दोस्तों, आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन के बटन को भी प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल सके सबसे पहले। सो दोस्तों, आइए स्टार्ट करते हैं इस पॉइंट को।
श्री राम जय राम जय जय राम जय राम।
दोस्तों, अष्टम मंगल किस तरह के फल देगा, शुभ अशुभ मिश्रित या सामान्य, इन पर जानकारी ले लेते हैं। लेकिन इसके बारे में शास्त्र क्या कहता है कि अष्टम में बैठ करके किस तरह के फल मिलेंगे, आइए जानते हैं शास्त्र के कथनानुसार। दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र कहता है अष्टम मंगल के लिए, प्रलय भवन संस्थे मंगले क्षीण नीचे, व्रजति निधन भावम निर्मध्ये मनुष्य, धनु निकट चरे जे सर्वदा चैव भोगी, कर पद ग सुनीलो मृत्युलोकम प्रयाति, कर पद ग सुनीलो मृत्युलोकम प्रयाति। दोस्तों, अष्टम मंगल के लिए शास्त्र कहता है कि यदि अष्टम athve ghar me मंगल बैठा हो, नीच राशिगत, बलहीन हो। अब नीच राशि आपको मंगल की पता ही है, मकर में मंगल उच्च के और कर्क में नीच के। तो नीच के होकर के अष्टम में, चाहे वो पुरुष हो चाहे स्त्री हो, जिनकी भी हॉरोस्कोप में अष्टम में नीच होकर के यदि मंगल बैठे हैं तो समझिए कि मंगल वहां पर बलहीन हो जाते हैं, यानी उन आपके मंगल के अंदर शक्ति नहीं है।
तो इसलिए ऐसे व्यक्तियों के लिए मंगल बहुत हानिकारक यहाँ पर हो जाते हैं और स्वास्थ्य की रक्षा को नहीं, रक्षा नहीं कर पाते हैं। इसलिए ऐसे व्यक्तियों को जल से काफी नुकसान हो सकता है, क्योंकि कर्क राशि है, कर्क राशि जल का आधिपत्य करती है और मंगल यहाँ पर जो है जल से संबंधित शारीरिक सबसे ज्यादा शरीर को कष्ट, बहुत भयानक कष्ट उत्पन्न हो सकता है, वो भी जल के कारण ऐसे व्यक्तियों को। यदि दोस्तों धनु राशिगत, वृश्चिक राशिगत या मकर में या फिर मेष राशि में मंगल हो तो वह मनुष्य नीले रंग के हाथ पैर, यानी कि हल्का फुल्का नीला रंग, हल्की नीली लालिमा लेकर के जो है हाथ पैरों में कहीं निशान होते हैं नीले कलर के। और ऐसे व्यक्ति जो है अपने जीवन में बहुत सारे सुखों का उपभोग करते हैं, बहुत सारे सुख जीवन में झेलते हैं, भोगते हैं और जीवन में बहुत सारे आनंद उठाते हैं। अष्टम भाव में मंगल खासकर दोस्तों बहुत अच्छे परिणाम तो नहीं देता। अब मंगल अधिकांश मामलों में यदि देखा जाए तो अष्टम में बहुत सारी बाधाएं करता है। अष्टम में यदि मंगल चले गया समझो दाम्पत्य जीवन को काफी नुकसान पहुंचाता है, आपके दांतों को बहुत नुकसान पहुंचाता है, पेट से संबंधित प्रॉब्लम करता है, एक्सीडेंटल केसेस भी यहाँ पर बना देता है मंगल अष्टम में बैठने से। दाम्पत्य जीवन को भी खासकर पति पत्नी एक दूसरे से अलग होने की संभावना यहाँ बन जाती है। दाम्पत्य जीवन कुछ अच्छा बेहतर यहाँ पर नहीं बनता है, चिड़चिड़ा स्वभाव व्यक्ति को बना देता है। इनके हितैषी जो हैं लाख चाहें इनकी हेल्प करना चाहें लेकिन हेल्प नहीं कर पाते। इनके जो रिश्ते होते हैं किसी से भी वो ज़्यादा बेहतर मजबूती बनाने के प्रयासरत होकर के भी अच्छी मजबूती नहीं बना पाते। विषय वासना में ऐसे लोग जो है अधिकतर पड़े रहते हैं और नशा इत्यादि जैसी चीज़ों में लग करके अपने जीवन को खराब करते हैं। और बाकी विषय वासना में अनेक प्रकार की विषय वासना, चाहे वो स्त्री का संग हो, किसी पुरुष की तलाश हो, चाहे वो संसार के भोग वस्तुएं हों, उनके प्रति जो है अपना समय गवा गंवा देते हैं।
और ऐसे व्यक्तियों को गुदा से संबंधित प्रॉब्लम भी होती है, जैसे बवासीर से रिलेटेड रोग जो ऐसे व्यक्तियों को बन सकते हैं। athve ghar me, आठवें भाव में मंगल के कारण आपके शरीर में फोड़े फुंसे के या घाव लगना, चोट लगना, कट जाना, जल जाना, इस तरह की घटनाएं, घटनाओं की संभावनाएं ज़्यादा बन जाती हैं। चोरी की संभावनाएं ज़्यादा बन जाती हैं। साथ में दोस्तों सोना, हाथ से सोना, गोल्ड खो जाना, ऐसी संभावना भी बहुत ज़्यादा बन जाती है और स्थिति के अनुकूल नहीं होने देता मंगल। ऐसे लोगों की आमदनी, इनकम सोर्सेज भी कुछ बहुत बेहतर नहीं होते, लेकिन जीवन को चलाने वाले होते हैं और साधारण और बिल्कुल ही असाधारण तरीके से ऐसे लोग अपना जीवन व्यतीत करते हैं। मंगल की यह सिचुएशन उनके पिता के लिए भी बहुत अच्छी नहीं होती है। पिता का भी जिसे फैमिली बैकग्राउंड होता है उसे भी, या जिसे कहते हैं वो अभी ख़राब होते यहाँ दिखाई देता है। दाम्पत्य जीवन में भी बहुत सारी परेशानियाँ जीवन में आती रहती है। अपने इनके छोटे भाई या पिता का स्वभाव भी थोड़ा गुस्सैल ये कर देता है। वाणी में तो कठोरता आ ही जाती है, वहीं कड़वाहट भरी वाणी से जब ये लोगों से बोलते हैं तो सबके मन में कड़वाहट आ जाती है। मीठे बोल बोलना ये लोग नहीं जानते। तेज मिर्च मसाले से बनी चीज़ों का सेवन करना इन्हें बहुत आकर्षित करता है और ऐसे सेवन करते रहते हैं। दोस्तों, आपकी kundli का मंगल क्या कहता है, वो आपकी kundli में क्या सिचुएशन लेकर के बैठा है, उसके अकॉर्डिंग आप अपने लिए शुभ फलों को जान सकते हैं। इसके लिए आपको ज़रूरत पड़ेगी एनालिसिस की और उसके लिए आप हमें कॉल कर सकते हैं। स्क्रीन पर दिए नंबर्स पर आप फर्स्ट नंबर पर अपॉइंटमेंट लें व्हाट्सअप नंबर पर, और उसके बाद में आपको सभी प्रकार की जानकारियाँ आपको दी जाएंगी। जो भी आपके क्वेश्चंस होंगे उनके उत्तर आपको भली भांति दी जाएंगे। आपकी मंगल की सिचुएशन के अकॉर्डिंग उसकी जो रेमेडीज़ हैं, जो उपाय हैं, वो आपको बताए जाएंगे। और दोस्तों, यदि आपको मंगल के लिए उपाय चाहिए तो उसका जो विधि वैदिक तंत्रोक्त जो भी उपाय है वो सभी प्रकार के उपाय मैंने अपने एक वीडियो में बताए हैं, वो आप सर्च कर सकते हैं उस वीडियो को किसी भी ग्रह से, वो ही नहीं बल्कि किसी भी सूर्य, चंद्रमा, मंगल, बुध, बृहस्पति, शुक्र, शनि, राहु, केतु, आ, किसी भी पर्टिकुलर किसी ग्रह को आप सर्च कर सकते हैं यूट्यूब पे। आ, जैसे कि मंगल ही है तो मंगल ग्रह की शांति, मंगल ग्रह के उपाय Astrologer Sunil Shastri, या फिर राहु ग्रह की शांति, राहु के उपाय Astrologer Sunil Shastri, इस प्रकार से आप सर्च कीजिएगा तो आपको जो है वहाँ पर videos सभी प्रकार के मिल जाएंगे। दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के जरिए, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।